जय हिंद प्यारे दोस्तों, कैसे आप सभी? मैं उम्मीद करता हूं कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। प्यारे दोस्तों, आज के इस वीडियो में वृत्त से संबंधित जितने भी प्रकार के सूत्र बन सकते हैं उन सारे सूत्र को आज के इस वीडियो में आप सभी को बताया जाएगा। वृत्त के साथ साथ अर्धवृत्त और त्रिज्यखंड, चूँकि अर्धवृत्त और त्रिज्यखंड जो बनता है वो वृत्त से ही बनता है, अर्थात वृत्त का ही एक पार्ट है अर्धवृत्त और त्रिज्यखंड, तो उसका भी फार्मूला आपको बताया जाएगा। यहाँ पर जो इम्पोर्टेंट फार्मूला आपको याद रखना चाहिए, सारा फार्मूला सारा सूत्र आपको आज के इस वीडियो में बताया जाएगा। यदि आप वृत्त से संबंधित फुल कॉन्सेप्ट का वीडियो देखना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के अंतिम में यहाँ पर स्क्रीन में दिख जाएगा, वहाँ दबा करके देख लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए, आज का जो वीडियो होगा यह सिर्फ सूत्र से संबंधित होगा, जिसमें आपको फॉर्मूला बताया जाएगा। यदि आप इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं बेसिक मैथ से संबंधित इस तरह का वीडियो लाता रहता हूं। तो सबसे पहला जो है हम लोग का vritt ka kshetrafal. तो वृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है? वृत्त का क्षेत्रफल होता है pi r square, pi r square, ठीक है ना। अगला है आपका vritt ki Paridhi. vritt ki Paridhi होता है two pi r, two pi r, ठीक है। अगला है आपका वृत्त की त्रिज्या। वृत्त का त्रिज्या होता है D by two, D by two, D बट्टे दो, या फिर इसको डी को बोलते हैं व्यास। क्या बोलेंगे? व्यास, व्यास बट्टा में दो, ठीक है। इसको डी को बोलते हैं व्यास बट्टा में दो हो जाएगा। और यहाँ पर जो आर लिखा हुआ है इसको त्रिज्या बोलते हैं। देखिए, आप अगर यदि अधिक जानकारी लेना चाहते हैं तो वृत्त का जो अलग से जो वीडियो बनाया हुआ कि वृत्त किसे कहते हैं, वृत्त का जो कितना पार्ट होता है, वृत्त का त्रिज्या क्या होता है, वृत्त का व्यास क्या होता है, उसका अलग से वीडियो बना हुआ है। तो उस वीडियो का लिंक आपको यहाँ पर अंत में दिखेगा, अन्यथा इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे, वहाँ पर भी जा कर के आप देख सकते हैं, ठीक है। अगला है इसका सूत्र जो होगा, वृत्त का व्यास होगा दो into R, two into R या फिर दो गुना में त्रिज्या, ठीक है, दो गुना त्रिज्या। आर को क्या बोलते हैं? त्रिज्या बोलते हैं, इसलिए यहाँ पर त्रिज्या हम लिख दिए हैं, ठीक है। आगे है आपका अर्धवृत्त का क्षेत्रफल। अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा? पाई आर स्क्वायर बट्टा में क्या होगा? टू होगा, है ना, बट्टा में टू हो जाएगा। देखिए, वृत्त का क्षेत्रफल था पाई आर स्क्वायर और अर्धवृत्त का क्षेत्रफल हो गया पाई आर स्क्वायर बट्टा में दो, ठीक है ना, ये बट्टा में दो हो गया। चलिए, यहाँ पर इसके बाद है अर्धवृत्त की परिधि। अर्धवृत्त की परिधि, अर्धवृत्त का परिधि होता है two pi r, two pi r बट्टा दो करेंगे, टू पाई आर बट्टा में दो करेंगे तो ये दो से दो कट जाएगा। आपको सिर्फ याद रखना है कि अर्धवृत्त का परिधि क्या होता है, पाई आर होता है, और प्लस में यहाँ पर क्या हो जाएगा, टू are हो जाएगा, टू are, ठीक है, प्लस में टू are. तो इस तरीके से आप अर्धवृत्त का परिधि को याद रखिएगा।
ठीक है, चलिए अगला है अर्धवृत्त की त्रिज्या। अर्धवृत्त का त्रिज्या भी यहाँ पर उसी प्रकार से हो जाएगा क्या, डी बट्टा में दो, डी बट्टा में दो, या फिर इसको बोलेंगे व्यास बट्टा में दो। ठीक है, इसके बाद अर्धवृत्त का व्यास है। अर्धवृत्त का व्यास क्या हो जाएगा, दो इंटू are या फिर दो गुना में त्रिज्या बोल सकते हैं। देखिए मैं आप सभी को एक सूचना देना चाहता हूँ, यदि आप बेसिक मैथ का पूरा फॉर्मूला लेना चाहते हैं सभी चैप्टर का, है ना, बिल्कुल जितना भी ऑल चैप्टर का जो फॉर्मूला आप लेना चाहते हैं तो उसके लिए आपको क्या करना है, एक नंबर मैं दे रहा हूँ, इसमें आप व्हाट्सअप कर लीजिएगा। नंबर है seven nine double eight double nine seven three four eight. ठीक है, ये आपका नंबर है, इसमें आप व्हाट्सअप करके मैसेज करेंगे। लेकिन मैसेज करने से पहले आप सभी को क्या करना होगा, पीडीएफ को लेने के लिए, पीडीएफ को प्राप्त करने के लिए आपको करना पड़ेगा क्या, पचास रुपया आपको पेड करना पड़ेगा। ठीक है, पचास रुपया आपको पेड करना पड़ेगा और उसका स्क्रीनशॉट इस नंबर पर आप भेजिएगा। आपको तुरंत पूरा ए टू जेड जितना भी चैप्टर है गणित में, आप चाहे किसी भी क्लास में पढ़ रहे हैं, सिक्स से लेकर के ट्वेल्थ तक के विद्यार्थी के लिए ये बनाया गया है, एक फार्मूला का बुक बनाया गया है। तो आप सभी इस पर जो है पे करके फ़ोन पे या गूगल पे से पेमेंट करके स्क्रीनशॉट इसी पर व्हाट्सअप करिएगा, आपको उसका पीडीएफ जो है मिल जाएगा। ठीक है, चलिए इसके आगे है आपका त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल बचा हुआ है। तो त्रिज्यखंड का जो क्षेत्रफल होता है वो होता है क्या, थीटा बट्टा थीटा बाय तीन सौ साठ डिग्री, तीन सौ साठ डिग्री गुना में पाई आर स्क्वायर. ठीक है, बहुत ही आसान है। देखिए सारा चीज़ वृत्त से ही निकल के आया है, तो इसको याद आप रख लीजिएगा, बार बार इसको जब प्रैक्टिस कीजिएगा तो याद आ जाएगा। आ, उसके बाद है त्रिज्यखंड की परिधि, ये हो जाता है थीटा बट्टा तीन सौ साठ गुना में two pi r, two pi r. तो इस तरीके से आज की इस वीडियो में टोटल दस इंपॉर्टेंट फार्मूला आपको बताया गया है। मैं उम्मीद करता हूं कि आज की इस वीडियो से आपको अच्छा जानकारी मिला होगा। यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा।